फिकरों ने रंग चेहरे का ऐसे उड़ा दिया घर की घर की जरूरतों ने मुसाफे बना दिया ऐ खुदा जिन्दगे क्यों बनाया रे उसमें मेटी का दिल क्यों लगाया रे तोड़े दिया है दिल को छोड़े दिया है हमको अरे उसने ही रुलाया रे ऐ खुदा जिन्दगे क्यों बनाया रे आज हम मिलने वाले हैं गोलु तिवारी जी से जो की बिहार से आरा जीले से एक छोटा सा गाउं है जिसका नाम है बर्शिवन वहां के जो बिहार से उस बर्शिवन गाउं से लगा कर मुंबे तक का सफर किस प्रकार उन्होंने तै किया है आईए उनके कहानी सुनते हैं उने की जुबानी गोलु तिवारी जी से आज हमारे बीच में गोलु तिवारी जी है एक्टर और सिंगर आज हमारे बीच में है जो कन्या प्रधान आज से स्टार्ट हो चुका है तो सिरियल के बारे में और करेक्टर के बारे में हम उनसे डीटेल जानेंगे आए हम उनसे बात करते हैं सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है गोलुजी हमारे चैनल पर पहले तो आपको भी जय मता दी और जितने मेरे सुरोटा गन्द देख रहे हैं सबको जय मता दी क्योंकि मैं अधिर्ण का महादेओ को बहुत बटा वहक्त हूँ और मैं बता दू सबसे पहले कि इस श्रियल अ टक आने के लिए जितना मैंने महनत किया है, पहुत बहुत जढ़ा है, और बहुत कुछ पैंने शिकाव ये बंबै में आगर, पहले मैं बता दू कि मैं आरा जिला से आरा जिला, एक जिला है जो लोग वाकई फेस आप कोई जानते ही हैं, और छिला, घरवाता कोeeee जंगली बाबा है मेरे जंगली बाबा एक भगवान है जो पुरा गाउं पुछते हैं आम लोग उनको तो उस गाउंस में बिलॉंग करता हूं और मैं कुछ आपने कहा जैसे कि वहां तक कैसे पहुंचे तो मैं बाता दू कि मैं उतना हाई सुसाइटी फैमली से नहीं बिलॉ करते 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 मैं चंपारन में बढ़ा हो गया रजन मभूमी है आरा जी लाव मेरा कर्म भूमी है चंपारन जीला और मैं बहुत खुशनेशीव हूं की एक जीला सिर्फयन मुझे प्यार मीलता है और वहां के चंपारन के शिंगर मुझे सपोर्ट करते हैं यह अर दूसरी बात यह रहे की चंपारन में सोग करता रहा एक दिन मुझे आपक और आया मेरे जो बहुत ही अच्छे राइटर है जिन करना था पाटोल जी ने गाना गाया है और उनका म्यूजिक पर गाया है लोग अर्बिन लालयादो जी और पाउन सार्मा जी ये लोग मेरे आधरनीय है उन्होंने कॉल किया कि बहुत बड़े डिरेक्टर है सिर संतोस मिश्रा जी नाम कि मुझे धन भाईया ने अकंचा जी एक है अकंचा में उन्होंने नंबर दिया जी गंगा को और यहां से मुझे ओडिशन के लिए गया मैं अडिशन दिया स्लेक्ट हो गया और मैं सोचा नहीं था कि मैं सेलेक्ट हो जाऊंगा क्योंकि हम लोग सपना देखें कि मुंबई जाएंगे काम करेंगे मेरा सपना था सुरू से में मादे उसमा मादे मुझे मुझे जाना है काम करना है वैसे करते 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 आहीं गया वो दिल कॉल है मुझे कि आप सेलेक्ट हो गया आप चले यह तो फिर मैंने गया एग्रिमेंट के लिए वहां पे अधरसर और मेरे बह बहुत अच्छा दिल शेलनों का अभार में और मेरे परमादरणी अरविन भेया पॉन शर्माजी शंतोथ में जिनके वज़े से मैं काम कर रहा हूं और यह बहुत अच्छा मुझे पर्जेक्स में यहां पर आया मैं सोच रहा था किसे कैसे बात करूँ क्या करूँ कैसा सेरियल होगा मैं क्या कर पाऊंगा या फिर मैं वापस आजाऊंगा यहां तकाने के लिए कुछ पैशों की भी जरूरती तो मेरे बहुत अच्छी मीत्र बड़े भाईया जो कहिए दिल के करीब रहने वाले आज अगर मैं यहां पर हूं कर रहा हूं का मैं खाड़ा हूं एक पीलर बनके तो इसके नीचे वो और नहीं बोलते हैं सीमेंट गीटी देने तर पीलर खाड़ा होता है वही है मेरे लिए वही है भगवान सोरूपी है नि कि भया करेने नेपाल के उनका भ一个 पहुत आशीर बात रहा मेरे उपर प्यार रहा और क्या बोलते हैं कि आया शेरीयल में स्टार्ट हुआ जब सेलियल करेक्टर मुझे पदा चल ने उरंजन तीवारी में और यह सीरीयल जो है और बाकी सब का सपोर्ट हैं अशिर्बाद है और बस आप अब क्या बता हो सब थो बता ही दिये आपको हम जानना चाहेंगे कन्या प्रधान में आप किस भूमे का में हैं मैं रंजन तिवारी हाकिम तिवारी जी जो है मेरे पीटा जी है और मैं उनका लड़का रंजन तिवारी मनमोहन तिवारी जी जो क्रेक्टर के हिसाब से अमर तिवारी जी है और एक बात वर बात आना चाहता हूँ मेरे चाचा जी श्री हरेरम तिवारी जी का भी बहुत सपोर्ट रहा मेरे उपर अवे भी सपोर्ट रहता है और मेरे बड़े भाईया जो बीदेश है वहां से भी मुझे इंश्चा पे पुछ दे हैं बेटा काम हुआ कि नहीं हरें अर विदार मिलें लेकिन कई लोग बहुत कोसिस करते हैं यहाँ पर हम यह देखते हैं कि फिल्म इन्डेस्टी में कहीं पार लोग उनसे डिमांड रखते हैं डिमांड भी की जाती है कहीं बियस ूरत करे पड़ा और सानुभूति के लिए में रभी भाईया दरवांगा वाले करता था कि वह ऐसे से क्या करना है तो में जिलना पड़ा बोला ना कि यहां पर रहने के लिए कोई भी सिर्ट में आतो हो रहे है कि तीन मेंना मॉन्थ बात कोई भी आपको कैस या कुछ भी पयमेंट तीन मॉन्थ बात करना पड़ता है तो तीन मन तक आप अपने पैसे चांठ के लिए बहुत बढ़ी बात है और यहां पे ना जहेसे हम घर पर उटते हैं चाय नाचता आ तो नहीं आगे बढ़ेगा, यहां पर मैं एपना डूटेशन बता तरहा हूं थोड़ा सा, मैं यहां पर चार बजे उटता हूं, चार से पांच शुर्ट वोकल याज करता हूं, क्योंकि मैं प्लेबग सिंगर हूं, ने ने ने, मैं अपने घर से बता रहा हूं, ऐसी मैं किसी शीरियल या किसी विय्ज कर्ता हूं, हीर लाज करता ओं, तो साधे आठ बच बजे कॉल क्याता है, चेफ पर है इसी का नाम है बंबे और इसी का नाम है चिंदगी, जो करेगा वहीं पाएगा. अच्छा कहते हैं आपको जो फिल्मी सफर नमा शुरू हुआ है तो कन्या प्रधान के पहले भी आपने किसी सीरियल या किसी मूवी या किसी और चीजों में अपना किर्दार निभाया हूँ तो उसके बारे में भी अपना जरूर बता है में पेले बता दू कि मैंने फर्ष्ट मोभी हिरो किया था अ सेकंड मेर मोभी रहा राजवीर किया किर्दार रहा अपका हरो में रहा हरो के भाई के करेक्टर में रहा मानलेजे हरो के दोस्त हूं लीटली थी हृँ अबाट अचा था उसमें मैं हाप्लेवक शिंग निया था और बात है मैं उसमें आइटम सॉंग में साली बड़ी मुझे पहना दिया गया ता डिरेक्टर से ने बोले कि बहुत स्मार्ट हो और इसका फैदा मुझे उठाना चाहिए तो उन्होंने आइटम सॉंग के साथ मुझे भी फिट कर दिया नहीं तो बीलन को पकरना है पकरने के लि कावाली काया है जिसमें हीरो है अतुल शिरवास्तो जी बीभर्ट सुकला जी का बहुत योदान है मेरे उपर सबका प्रब्ली का भी बहुत अशिरवाद है मेरे गाओं मुझे बहुत प्यार करता है और गाओं के बादे सी में कर पा रहा हूं लिए मैं दो लाइन सुना द क्यूं बनाया रे उसमें मीटी का दिल क्यूं लगाया रे तोड़े दिया है दिल को छोड़े दिया है हमको तोड़े दिया है दिल को छोड़े दिया है हमको हारे उसमे ही रूलाया रे ऐ כुदा जिंदगी क्यूं बनाया रे हिता हिता है बहुत बहुत वगन sister Alexandra才 भाकी बहुत सारा एल्बं मार्केट में वेब से इंगल से वह बहुत काफी किया हूँ और सीरियल तो मैं फर्ष्ट कर रहा हूँ नो डाउट जो कन्या प्रधान पहला सीरियल है कन्या प्रधान मेरा बहुत न फाइशी रहे और बहुत इसमें जो में जो सीन में करेक्टर मिला है अचती है जल्का बहुत आगए चल की यह साइव होटन असे के लिए करीक्टर बहुत अच्छा क्योंगा चाहेंगे इसके साथ हम ये जाना चाहेंगे जह आप सीरियल में काम करते हैं सूट करते हैं आप सूटिंग भी होते हैं कई बार ऐसा होता है कि हम बार वारा रिटे करना होता है अब को डायलोग याद नहीं होता है खेक है न Ow क्या कहते हैं कि डारेक्टर बहुत डाड़ते हैं हमें तो ऐसा विवी कुछ दे बसक्ष आता हम फर्च से पाथला हुआ था मैं आद मैं सौख था कहां जाता हुआ, का ठीक बड़ा ना, इसे डल्दी क्या रहा था डालक तो यह तो भशपुरी हम लोगा भासा है, भशपुर जिला जहां से मैं जन्मा हूँ, वहां से भशपुरी भी जन्मा है, भशपुर आरा जिला चा और उसमें में खांटी गाओं बरिश्वान से हुँ है, तो मैंने डिरेक्ट बोला, क्योंकि यह मेरा भासा है, बोलना है तो मैंने जात बड़ा, ठीक बड़ा नू, एक ही लूट हो गया, मैंने बोलना चीक यहां पर, कैसे किसको टोन में, टोन वही होता है, किसको हम बोलते ह कि, हलो, क्योंको, क्योंको, क्योंको बोलते हैं, हलो, क्योंको, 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 क कन्या प्रधान में इस से कौन से करेक्टर हैं जिन से आप बहुत ज़्यादा इंस्पाइर हुए हो हाँ यह आप एकदम में बात पूछा में इसे बोलती है ना मेरे भाबी को तो मुझे इस फैमिली में मैं हूँ बड़ी आमा है तो बड़ी आमा बहुत कम सुसुक आदमी न जान्यागी कर लेता हैं भाबी के लिए मेरी मा ना हर बत बोलती एख ही म्यां कर मुझे a तब बहूंत Уझ्यादा नहीं होता है सकुनी मामा तो मतले हैं मोहनी भाबी वो बोलती है यह मुझे विल्टकल अच्छा लगता है बहुत बड़ीया बहुत सांदर बहुत अच्छा लगा और इसके साथ आपको डारेक्टर साथ आप सूट पे रहते हैं जब उनसे बात होती है आपकी डारेक्टर साथ में तो कैसा फिल करते हैं आप क्या एक डर रहता है हमारे बिद में नहीं हो डारेक्टर है या फैमिली जैसे कोई महोल है लेकिए कोच्चन बहुत सिंपल पूछा रेकिनिस का एंसर बहुत हार्ड है वो देखने वाले इंटर्वी वात ल कि में पहरागी एक बात मुझे बताया है तो मुझे खुशी होती हु मुझे प्रोब्लम नहीं होती उनसे क्या वाघ्वार और इसके सासद हम जाना चाहेंगे पर्थ प्रोड़ुक्सर पर्टूट्ट के प्रोडुशर है संतोषर रोसल मैम उनके बारे में आप क्या चाहेंगे क्या आप उनके साथ नहीं बाचित करते है किस प्रकार से लगा उनके साथ जो सफर रहा आपको तो पता है कि अभी हम लोग कनिया पर्धान के सेट पे ही हैं अभी आए यहीं पे और अभी पाटी नजवाय हो रहा है सब कोई हम लोग अभी एपीशोड शांत में देखे टेलिवीजन पे देखे सब कोई शांत में और बहुत अच्छा लागा थेंडिंग में चल रह हम पर फैमिली की याद नहीं आती है उनका बहुत अचा सपोर्ट प्यार हर तरीका से मिलता है बहुत प्यार मिलता है अंत में हम यह जाना चाहेंगे कि सब परिवार की बात वी आपने परिवार को याद भी नहीं कर पाता हूं मतलब परिवार को पुरा प्यार यहां मिल ज नहीं होता है कि याद आ जाता है हर समय हर समय तो उसको कमी पूड़ा कर देती है थोड़ा बहुत उतना फैमिली या कोई कमी नहीं पूड़ा करते हैं लेकिन फिर भी होता है अपना अपन सा लगता है उनके साथ वो प्यार मिल जाता है तो अपने परिवार के बारे में थोड मेरे घर में अगर मुझे कोई सपोर्ट किया है तो मेरे जो नहीं होता है सेकेंड सिष्टर मजिल मुझे बोलता है गामे तो मेरे सेकेंड सिष्टर मुझे बहुत सपोर्ट किया है बहुत सपोर्ट किया है और बड़े सिष्टर मुझे बहुत सपोर्ट किया है और बड़े सिष्टर भी मुझे बहुत सपोर्ट किया है सब क तो जैसे आप अप एक्टिंग के चेतर में हों हुँ किरदार के चेतर में आप कर रहे हैं सीरियल तो तो कहीं नऄ उसका प्रभाव आपके शिंगिंग छेतर में पढ़ रहा होगा कहीं कमी आ रही होगी और फिर इफ पनेटली आयरही है कमी ना खले मेरा गाला खराब ना उसके लिए मैं भोकल याज मोडनी में जरूर करता हूं और आभी नौ तरीको मेरा सो है बहुत बड़ा सो है बहुत सा अरभितिया जो जीला है ना वहां पे बहुत बड़ा सो है तो जैसे हम जानते कि आप एक अच्छे सिंगर हैं तो कहीं करेंगे संगीट वहोते हैं जिनसे परेनाय लेते हैं जिन चे उस सीखते हैं या आपने भी संगेट के सिंगेट करीरा कहिंसे ली जै किस प्रकार अपका संगेट सफरम थोड़ा सा दो जिनके घर पर आता हूं, वो मेरे बड़े परमादरे जिन से सबसे पहले बेट हुआ, मेरे मुनिलाल परदेशी जी गुरुजी, जो कि बहुत ही भिख्यात कवाली शिंगर है, नेपाल कॉंट्री से, मैं नेपाल कॉंट्री में मुझे बच्छा बच्छा जानता है, नेपाल है, और इस पर हर इंटर्विव आता रहता है, और आगे भी हम लोग इसे जुड़ गया है, तो आगे आते रहेंगे, क्योंकि ये मेरा रभी भाई आज जिन से बहुत दिल के मुझे अटेश्मेंट है, दरभायां से भी आरसी में बिलोंग करते हैं, मेरे बड़े बाई जै अगे जैला हूं, आगे साथ जैलू, यूँकि अभी तो मैं कुछ नहीं हूं, मैं सोचके दंग रहा जाता हूं, यहां तक पहुचने में, तो अगर किसी आर्टीस से किसी आर्टीस के बज़र से कोई आर्टीस छोटा अगर पहुंच जारे उस मंजिल पे, तो आप लोग प्लीज हेल्प कर दीजिए, मैं किसी आर्टीस के में बात कर रहा हूं, क्योंकि अच्छा टैलेंट रहते हुए बिहार में अपने चीपे रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए, और आप से अपिल करता हूं, सबसे जितने भी मेरे सुरुता गाने देखते हैं मुझे, कि आठ वज ना कामियाब लोग दुनिया के डर से अपने फेसले बदल लेते हैं, और कामियाब लोग गोलु टिवारी जैसे कामियाब लोग अपने फेसलें से दुनिया बदल देते हैं मैं एक बात बोलना चाहूंगा, मैं यहां पर आया, गाहों से मोटा ताजा होके आया था, एक आपनी ने मुझे पूछ दिया, श्टागल होता है न आपने पूछाओ बात, मैं दो लाइन के इसको बता देना चाहता हूं कि एक आकड़ के दुन्हें में बंबे आने के बाद क क्या हलत होती है क्योंकि यहां पर आया था तेशिक की मोटा ताजाय आगए खाप एगे डम लादो के भाई मैं एकड़ की स्maत हihnुत हो आउगा करूंगा वह करूँगा, लेकिन यहां पर आने के बाद सब इसमात की निकल जाता है काम को बज़तarenth tort, तो दो लाइन माइ बत घर की घर की जरूरतों ने मुसाफे बना दिया जितने भी मुझे देख रहे हैं स्रोता गन सबसे अनुरोध करता हूं जितने भी मुझे अपना छोटा भाई प्यार देते हैं मैं अनुरोध करना चाहता हूं कि यह जो लीड इंडिया है बिहार के लिए बहुत अचा चैनल है सो आप लोग प्लीज रिक्वेस्ट है आप लोग से हाँ जो कविंती करता हूं इसको सस्क्राइब कीजिए शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और प्यार देजिए दुलार देजिए रभी मेरे रभी भाई आको थैंको झाल झाल